तो बेटा लास्ट पार्ट में हमने क्या किया था? लास्ट पार्ट में मैंने आप लोगों को वन से लेके थ्री हंड्रेड तक क्लास में काउंटिंग कराई थी और उसके अलावा थ्री हंड्रेड एंड वन से लेके सिक्स हंड्रेड तक मैंने आपको काउंटिंग का होमवर्क दिया था। और मैंने आपसे कहा था कि मैं आपको इवन नंबर्स के बारे में बताऊंगी। तो चलें अब मैं आपको बताती हूँ कि इवन नंबर्स होते क्या है। तो बेटा इवन नंबर्स क्या होते हैं? इवन नंबर्स हमारे पेयरिंग नंबर्स होते हैं। अब पेयरिंग का मतलब क्या होता है? पेयरिंग का मतलब ये होता है कि जब हम कोई भी दो चीज़ों को गैदर कर दें, यानी कि जब हम दो चीज़ों को इकट्ठा कर देते हैं एक ग्रुप की सूरत में, तो हमारा वो पेयर बन जाता है। अब चलें हम देखते हैं कि हमारे कौन कौन से नंबर्स पेयरिंग नंबर होते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास क्या आता है? वन। क्या आता है हमारे पास? वन। तो वन का मतलब क्या होता है? That I have one star. अब वन जो है, वन तो एक अकेला नंबर है, इट मीन्स कि इसका तो हम पेयर नहीं बना सकते। तो we can say that one is not an even number. यही अगर हम इसके बाद क्या आता है हमारे पास? टू। इसका क्या मतलब होता है? It means that we have two stars. अब ये टू का तो पेयर बन जाएगा हमारे पास, तो हम क्या कहेंगे कि two is an even number. फिर इसके बाद हमारे पास क्या आता है? थ्री। इसका क्या मतलब हुआ कि वी हैव थ्री स्टार्स। अब इसमें हमारे पास इन टू का तो पेयर बन गया, लेकिन एक जो है स्टार हमारे पास अकेला रह गया। इट मीन्स कि three is not an even number. इसी तरह से हमारे पास आता है four. It means we have four stars. इसमें इन टू स्टार्स का एक पेयर बन गया, इन टू स्टार्स का एक पेयर बन गया। तो इसका क्या मतलब हुआ? That four is an even number. तो बेटा अभी हमने देखा, तो चले अब हम अपनी काउंटिंग देखते हैं जो हमने अभी की थी। अब उसमें देखते हैं कि कौन से नंबर हमारे इवन नंबर हैं, ठीक है ना। तो ये मैं आपको नेक्स्ट पार्ट में दिखाती हूँ।